Hello everyone, मैं हूं मोहम्मद सोहेल और आप लोगों के लिए स्टॉक लेके आ गया हूं फिर से Indian Oil Corporation लिमिटेड। देखिए दोस्तों, ये छोटा सा स्टॉक है, छोटे से स्टॉक के अंदर हमें छोटा ही टारगेट लगा के चलना होगा। जो मैंने आपको पिछली बार 90 लेवल्स दिए थे, 90 लेवल्स अचीव हो जाने के बाद आपको एक ही बात कहा था कि दोस्तों स्टॉक में से एग्जिट हो जाइए। स्टॉक 84, 85, 82 लेवल किधर भी जा रहा है, जब एंट्री करके फिर से 90, 110 लेवल के लिए आप रुक सकते हैं। 110 इसे मैं शॉर्ट टर्म टारगेट लेके चल रहा हूँ, अगर वो वाले टारगेट्स भी अचीव हो जाएंगे तो स्टॉक रिवर्सल लेगा, रिवर्सल लेगा तो फिर से हम बाई करेंगे। आपको मैं बता रहा था 90 के बाद स्टॉक ने थोड़ा आगे गया है, उसके बाद फिर से रिवर्सल ले चुका है दोस्तों। फिर से बाइंग अपॉर्चुनिटी आप सभी को दे रहा है Indian Oil Corporation लिमिटेड यानी IOC लिमिटेड। अब देखिए इसके अंदर आपको किधर बाई करना है, कैसे बाई करना है और इसके अंदर तो छोटे लेवल्स बनेंगे, स्ट्रैटेजी कैसी होगी इसके अंदर आप सभी को आगे चल के बताने वाला हूँ दोस्तों। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल के लिए नए हो तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करते वक्त दोस्तों नीचे बेल आइकन को हिट करके नोटिफिकेशन ऑल पे दबा दीजिए, क्योंकि अगर मैं कभी भी वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। दोस्तों आज का दिन है फर्स्ट सितंबर 2020 ट्यूसडे। IOC यानी Indian Oil Corporation लिमिटेड का क्लोजिंग प्राइस है 84.65 पैसा, डे हाई है 86.60 पैसा है, डे लो है 83.50 पैसा। देखिए स्टॉक को रिवर्सल लेना था, कैसे भी रिवर्सल लेना था, और जो इसके अंदर प्राइस एक्शन बनता है एक से डेढ़ रुपये का, आज के दिन आप देख सकते हैं तीन रुपये का प्राइस एक्शन बना है, वो भी रिवर्सल में। यानी दोस्तों फिर से हमें स्टॉक 84, 82 के पास बाइंग अपॉर्चुनिटी दे रहा है और पोजीशन बना रहा है, लेवल्स भी बन रहे हैं दोस्तों। स्टॉक को इधर बाई करके चलिए, अगर आप ये अपॉर्चुनिटी मिस कर देंगे तो स्टॉक आपको फिर से ये लेवल पे देखने को नहीं मिलेगा। और एक बात है दोस्तों, जो स्टॉक रिवर्सल नहीं लेते हुए करेक्शन तो इस इतने छोटे स्टॉक में नहीं आएगी, पर जो भी रिवर्सल स्टॉक नहीं लेता हुआ आगे बढ़ते जा रहा था, बढ़ते जा रहा था और कांस्टेंट मिड, मिड रेंज लेवल पे स्टॉक ट्रेड कर रहा था, वो था 88, 92, 93 के लेवल्स के बीच में ट्रेड कर रहा था। वहां से ब्रेकआउट होनी थी पर कंटिन्यू लेवल करते गया एक हफ्ता सेम लेवल पे। उसके बाद Indian Oil Corporation लिमिटेड ने ब्रेकआउट ले ली है, लेके पहले 86 लेवल गया, उसके बाद डायरेक्ट 86 से 83.50 लेवल के पास आप सभी को देखने को मिल रहा है। अब ज़्यादातर कंफ्यूज हो रहे हैं कि क्या इसे बाई करें, क्या इसे एग्जिट करें। दोस्तों एग्जिट तो मैं करने के लिए सजेशन कभी भी नहीं देता हूं अपने वीडियोस के अंदर। पहली बात आपको ये बता रहा हूं कि इसके अंदर बाइंग अपॉर्चुनिटी बन रही है, पोजीशन बन रही है, लेवल्स बन रहे हैं, बाई कर लीजिए, आपका एग्जिट होगा। आगे चल के चार्ट एनालिसिस करते हुए बता दूंगा। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं।
मेरा telegram channel है दोस्तों, आपने अभी तक मेरा telegram channel ज्वाइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन लिंक में लिंक है, लिंक को हिट करिए और ज्वाइन करिए मेरा Telegram channel for intraday live tips and stock market update के लिए। दोस्तों ज़्यादातर सभी को मेल में एक या दो वर्ड्स गलत मारने से मेल मुझे नहीं पहुंचता है, तो सभी ज़्यादातर सभी को प्रॉब्लम हो रही थी। इसके लिए मैं आप सभी का काम आसान करने के लिए सोशल मीडिया का सपोर्ट लेके आपके सामने लेके आ गया हूँ मेरा इंस्टाग्राम का page hyper trade S B. Live market के अंदर आप कभी भी मुझे मैसेजेस कर सकते हैं, एज सुन एज पॉसिबल मैं सभी को रिप्लाई दूंगा। और एक बात है दोस्तों, कभी भी कुछ भी प्रॉब्लम हो रही है, कुछ स्टॉक के अंदर आप अटके हैं, समझ में नहीं आ रहा है एंट्री एंड एग्जिट कहाँ करें, होल्ड करें क्या एग्जिट करें, मैं आपको सभी सजेशंस देते रहता हूँ मेरे इंस्टाग्राम पेज पे। अब चलिए आगे बढ़ जाते हैं चार्ट एनालिसिस के ऊपर। दोस्तों अभी आपको मैं क्या बता रहा था, कांस्टेंट लेवल पे चल रहा था 88 से 92 के लेवल के बीच में, जो इसे ब्रेकआउट होनी थी, ब्रेकआउट अप ट्रेंड पे थोड़ा जाके सभी को बाइंग का झांसा देके स्टॉक फिर डाउन ट्रेंड ले लिया है, वो भी लगातार। देखिए दोस्तों इसने जो अप ट्रेंड रही है, अप ट्रेंड लेके कांस्टेंट कंसोलिडेशन लेवल पे चल रहा था, पर कंसोलिडेट नहीं हुआ है दोस्तों। अगर कंसोलिडेट होता तो स्टॉक हमें दिखता 96 या 102 के लेवल के नज़दीक। अगर ये कंसोलिडेशन पक्की होके ऊपर लेवल पे 102 से लेके 104 पे कंसोलिडेट होता तो हमें 110 लेवल स्टॉक के अंदर देखने को मिलते, पर इतनी भी जल्दी नहीं। इसके लिए स्टॉक ने रिवर्सल ले लिया है, फिर से आप सभी को बाइंग अपॉर्चुनिटी दिया है। पिछली बार जो जो सभी, जो जो लोग नहीं लिए हैं दोस्तों, वो लोग अभी भी IOC को बाई करके रख सकते हैं 90 एग्जिट लेवल के लिए। देखिए इसके अंदर तो स्ट्रैटेजी बना ही नहीं जाती क्योंकि छोटा सा लेवल है, तो इसके अंदर हम लोग बस स्टॉक को होल्ड करके चलेंगे हमारे टारगेट्स अचीव तक। पर इसके अंदर आपको स्ट्रैटेजी मेंटेन करनी है तो दस रुपये के हिसाब से स्ट्रैटेजी मेंटेन करिए, यानी आपने 84 के पास बाइंग लिया है तो अब 74 के पास एवरेज करेंगे या 64 के पास एवरेज करेंगे, 54 के पास एवरेज करेंगे। ऐसे स्ट्रैटेजी मेंटेन करके चलिए इतने छोटे स्टॉक में। पर अगर ये टारगेट हिट हो गया तो हमें नॉर्मल प्रॉफिट होगा 90 पे, टारगेट हिट नहीं हुआ तो हमें स्टॉक रिवर्सल ले लिया तो एवरेज स्ट्रैटेजी मेंटेन करते हुए बिलो से बिलो हम लोग ओवरऑल स्ट्रैटेजी बनेंगे और स्टॉक ऊपर जाता हुआ दिखा तो भी हमारे एवरेज ओवरऑल एवरेज के ऊपर हम एग्जिट होकर डबल प्रॉफिट कमा लेंगे। और एक बात है दोस्तों, जब इधर एक ही लेवल चल रहा था उसके बाद देखिए इसके अंदर लगातार सेलिंग पोजीशन पे ओवर सेलिंग हो रही थी जो ज़्यादातर लोगों ने नहीं देखा था। पर आज के दिन जो बॉटम लेवल मारना था इधर बायर्स को कैच करके वो बॉटम लेवल स्टॉक ने मार दिया है और हमें दे दिया है फिर से ज़बरदस्त बाइंग अपॉर्चुनिटी। आपको पता है ना दोस्तों क्या करना है, बाइंग करना है, 90 आपका टारगेट होगा।
ये मैं टारगेट निकाला हूँ सेकेंड सितंबर 2020 वेडनेसडे के लिए, यानी कल के लिए। कल के दिन बाइंग का पोजीशन बने, सेलिंग का पोजीशन बने, आप मेरे टारगेट लेके चल सकते हैं कल मार्केट में ट्रेड करने के लिए। आप अभी स्क्रीनशॉट निकाल लीजिए। अगर आप स्टॉक मार्केट के लिए नए हैं, आप बिगिनर हैं, अगर आप मेरे लेवल्स और मेरे टारगेट्स के लिए भी नए हैं, कल मार्केट में पेपर वर्क करिए, यानी पेपर ट्रेडिंग करते हुए देखिए कि स्टॉप लॉस हिट हो रहा है तो कितना कम नुकसान हो रहा है, टारगेट हिट हो रहा है तो कितना कम प्रॉफिट हो रहा है, आपको समझ में आ जाएगा।